हलो दोस्तो एक बाइफ फ्रिस वागत है हमारी यूटूब चनल में आपका दोस्तो आज हम बात करेंगे बिटकोइन इंडिया के अंदर क्या वेलिड है या नहीं है दोस्तो दोस्तों कर बात की जाए बिटकोइन के बारे में तो मैं आपको बता दूँ कि इंडिया में अभी इसको illegal करा गया है दोस्तों क्यों कि बात ये हुई थी कि government ने इसको approval नहीं दिये तो मैं आपको थोड़ी ज़दा ओर detail बताऊंगा इस चीज के बारे में भारती रिजर बैंग ने ये expressed किया था कि वा तुरंती अपने प्रभाव उसी संस्ता और कारवगरियों और व्यक्तियों को कोई सेवा नहीं देगा जो बिटकोइन का व्यापार करते हैं अब दोस्तों बात करते हैं अपने अंदर 2019 में ये क्या होता है दोस्तों मैं बता दू कि जैसे अपना जो वॉलेट होता है या फिर बैंक होता है तो किसी व्यक्ति या अन बिजनेस पर कोई बिटकोइन या जैसे किरपनसी या खरिती या विक्री की सेवा नहीं दे सकता है तो उसमें क्या होता है कि अगर bank हुआ या फिर e-wallet हुआ या फिर कोई entity ऐसी RBA की चीज है जो कि regulate की तरह आती है दोस्तो तो crypto currency क्या करती है उस चीज को खरिती है या फिर बेशती है तो इस चीज की जो अनुमती होती है दोस्तो तो वह government आपन को नहीं दे की तो इसमें जार holders थे और virtual currency वाले थे न विटकोइन की जो ट्रेंडर्स और जो तो उनको बार-बार यह बता रही कि आप इस चीज को मत ले मत ले मत ले तो अब बात यह आती है कि साथ में जो में जो चीज होती है इसके तो क्या होती है कि जो इसमें जोकी मृता सबसे बढ़ा कि आप अपन उसमें कि कोई भी ऐसा यूजर है, holder है, निवेशक हो गया या ट्रेंडर हो गया अधी या फिर virtual currency का dealer हो गया तो उसमें जो भी आप पैसा लगा रहे हों दोस्तों वो सारा का सारा अपने जोकी में लगा रहे हो तो कुल बिल्ला के अगर जो बात अपन की जो टोटल होता है दोस्तों वो यही है कि इंडिया के अंदर bitcoin को पूरी तरह से illegal बाना गया गया है दोस्तों अगर आप न जानते हुए या फिर जानते हुए भी इस जीज को लगा रहे हो तो जोकी में दोस्तों आप ही पर होगा दोस्तों तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों हम में जरूर बताया कमेंट बॉक्स में लिके लाइक करें शेर करें और हमें सब्सक्राइब करें